एलो फ्रेंट्स, ख्लिप्स्टर्टिंग में आपकर असवागत है यह उनके जिन्दगी का सबसे एहम पहलू है खबरों के अनुसा संजयदत ने एक बयान में कहा मेरे कैप के दिन किसी रोलर कोस्टर की सवारी से कम नहीं रहे अगर सकरात्मत पक्ष को देखें तो इसने मुझे बहुत कुछ सिखाया और मुझे एक बहतर वैक्ती बनाया है आज मैं जो भी हूँ उसी वक्त की बदौलों था अपने परिवार और अपने चाहने वालों से अलग रहना एक चुनोती थी उन दिनों के दोरान मैंने अपने शरीर को अच्छे आकार में रखना सीखा मैंने वजन और डंबल की जगा कच्छे के डिबबो और मिट्टी के घड़ों का प्रयोक किया हम हर छे मैने में जेल के अंदर सांस्कृतिक समारों किया करते थे जा मैंने उम्रकैत की सजा काट रहे लोगों को समादबोन ना, गाना और नाशना सिखाया संजय ने कहा उस मुश्किल दोर में वे लोग मेरा परिवार बन गए थे और जब मैं हार माल लेता था तो वे मुझे प्रोटसाहित करते थे अंतिम फैसले के बाद जिस दिन से मैं जेल सी छूटा वह दिन मेरी जिंदगी का सबसे अच्छा दिन था मैं अपने पिता सुनिल दत को याद कर रहा था मैं जहाता था कि मेरे पिता मुझे आजात देखे और खुश हो परिवार हमारी ताकत होती है इसले परिवार को कभी भूलना नहीं चाहिए